आम शंत तीन फरवरी तो वजब दो के मुटली है चौथी बात है सेवा सेवा द्वारा सभी को अनुभाव है जब भी मनसा सेवा या वानी द्वारा वा कर्म द्वारा भी सेवा करते हो तो उसकी प्राप्ती आत्मे खुशी मिलती है तो चेख करो सेवा द्वारा खुशी की अनुभूती कहां तक की है अगर सेवा की और खुशी नहीं हुई तो वह सेवा सेवा नहीं तो वह सेवा अगर सेवा की और खुशी नहीं हुई तो वह सेवा भलदायक नहीं है वह सेवा सफल नहीं वह सेवा जमा नहीं वह सेवा गुद्धी को नहीं पाएगी वह सेवा सिद्ध नहीं होगी वह सेवा स्वार्थ अगर सेवा की और खुशी नहीं हुई तो वह सेवा यथार्थ सेवा नहीं है सेवा में कोई न कोई कमी है इसलिए खुशी नहीं मिलती है सेवा का अर्थ है आत्मा अपने को खुश्नुमा कुष्णुमा खिला हुआ रुहानी गुलाब खुशी के जूले में जूलने वाला अनुभो करेगी तो चेक करो सारा दिन सेवा की लेकिन सारे दिन की सेवा की तुलना में इतनी खुशी हुई या सोच विचार ही चलते रहे यहां नहीं ये यह नहीं ये और आपकी खुशी का प्रभाव एक तो सेवा स्थान पर दूसरा सेवा साथी ओपर तीसरा एक तो सेवा स्थान पर दूसरा सेवा साथी ओपर तीसरा स्वयम पर चोथा वायु मंदर और पाच्वा विश्व और आपकी खुशी का प्रभाव एक तो सेवस्थान पर दूसरा सेवसाथियों पर तीसरा जिन आतमाओं की सेवा की उन आतमाओं पर पड़े वायू मंडल क्या हो जाए खुश हो जाए यह है सेवा का खजाना खुशी तीन फरवरी दोजार दो की मुडली है चौथी बात है सेवा सेवा द्वारा सभी को अनुबव है जब भी मंसा सेवा या वानी द्वारा वक कर्म द्वारा भी सेवा करते हो तो उसकी त्रापती आतमिक खुशी मिलती है तो चेक करो सेवा द्वारा खुशी की अनुबूती कहां तक की है अगर सेवा की और खुशी नहीं हुई तो वह सेवा यथा आर्थ सेवा नहीं है सेवा में कोई ना कोई कमी है इसलिए खुशी नहीं मिलती सेवा का आर्थ है क्या आत्मा अपने को खुश्णुमा खिला हुआ रुहानी गुलाब खुशी के जूले में जूलने वाला अनुभो करेगी तो चेक करो सारे दिन सेवा की लेकिन सारे दिन की सेवा की तुलना में इतनी खुशी हुई या सोच विचार ही चलते रहे यह नहीं यह नहीं यह और आपकी खुशी का प्रभाव एक तो सेवा स्थान पर दूसरा सेवा साथियों पर तीसरा जिन आत्माओ की सेवा की उन आत्माओ पर और चोथा वायु मंदल खुश हो जाए सेवा का ख़ताना है खुशी ग्यान, योग, धारणा और सेवा चार चीज़े हैं कलाम में देखा था उल्टा नशा या फिर ज़्यादा नशा किसमें योग में यहां बाबा आत्माओ की सेवा करने के लिए कह रहे है आत्माओ की सेवा करो और उससे यदि खुशी मिल जाए तो वो सेवा यथारत सेवा है अगर खुशी नहीं है तो यथारत सेवा नहीं है कौन-कौन खुश होता है एक तो हमस्वयम दूसरा साथी तीसरा जिन आत्माओ की सेवा कर रहे है वो चवथा स्थान और पाच्वा वायु मंदल और छट्वा विश्व और साथ्वा स्वयम भगवान तो ग्यान से आत्माओ की सेवा करना ये भी एक सेवा है एक है मंसा से एक है वाच्चा से एक है कर्मना से ग्यान से आत्माओ की सेवा करना तो हम पहले ग्यान की बाते देखेंगे जो कल योग की देखी कि जो उल्टा नश्या है कल की पॉइंट से या देना पहला sleeping yoga दूसरा screen yoga तीसरा silence batch yoga चवथा random yoga छटवा पाच्वा रूम छटवा walking, talking eating, talking इसको इदर ले लो उसके आगे murali yoga closed eye yoga और playing yoga अभी yoga था, अभी है ग्यान ग्यान किसको नहीं कहेंगे या ग्यान का extra नशा कहो या उल्टा नशा कहो या ऐसी कौन सी बाते है जिसको हम ग्यान समझते हैं परन्तु वो है नहीं कौन कौन सी चीज़े है या जो ग्यान नहीं है समझते हैं पर है नहीं सबसे पहला तो मुर्ली सुनना पढ़ना और सुनना मुर्ली केवल सुनना पढ़ना या सुनना केवल मुर्ली सुन लिया मुर्ली पढ़ ली और दुसरों को मुरली पढ़ा दी यह ग्यान नहीं है ग्यान का एक अंग मातर है एक अभिनांग है परन्तु केवल इसी को ग्यान समझना यह ग्यान नहीं है तो पहला हो गया ग्यान मुरली को सुनना मुरली पढ़ना और फिर दूसरों को पढ़ाना केवल ये ग्यान नहीं है जबर्दस्ती दूसरा मुर्ली का चिंतन करना केवल मुर्ली का चिंतन करना मुर्ली का स्वरूप बनना नहीं है केवल ग्यान का चिंतन ही करते रहना ये केवल संपूर्न ग्यान नहीं है संपूर्न ग्यान तक पहुचने का एक सोपान मातर है परंतु इसी को संपूर्ण ज्ञान समझ लेना कि हम मुरली का चिंतन करते है यह ज्ञान नहीं है ज्ञान बहुत उची अवस्ता है शास्त्रों में लिखा है अग्यान अंधकार में भटकाता है अग्यान अंधकार में बढ़काता है ग्यान महां अंधकार में बढ़काता है क्यों? अहंकार उस ग्यान का ही अहंकार वो अग्यान का अंधकार है यह अहंकार का अंधकार है अग्यान अंधकार में बढ़काता है ग्यान महां अंधकार में बढ़काता है यदि उस ग्यान के साथ में तो श्रदावान लबत ग्यानम नहीं अगर विद्या है अगर ग्यान है पर उनके साथ में विने नहीं है विने नहीं है तो वो हंकार वो अन्रकार है लोमती जलद घ्योनी निरे थोर गर्व ना धरी अभिवात्सा हाथ स्वभाव उपकार पराथ जो महानातमा होती है उनको अंकार नहीं होती है वो तो जलद की जैसी है वो बादलों की जैसी है वर्शा बरसाते है थोर गर्व ना धरी अभिवात्सा हाथ स्वभाव उपकार पराथा उनका स्वभाव उपकार करने का है वहां अंकार नहीं तो यदि ग्यान के चिंतन से ही अंकार जनम ले रहा है तो क्या करना चाहिए उस चिंतन का तो ऐसा ग्यान नहीं लेना है जो अंकार को जनम दे उसमें फिर अधिक भटकना है और वो रॉयल भटकना है ये दूसरा तीसरा साथ दिन का कोर्स कराना के वल ये ग्यान नहीं करा वो ही सकते हैं जो जानते हैं वो बड़े कल कहां बड़े छोटे अध्यम प्रदर्शनी समझाना वो भी केबल ग्यान नहीं है पाच्वा क्लासिस कराना ये भी केबल ग्यान नहीं है छटवा सेमिनार वरक्शॉप स्टिरिच्वल अक्टिविटी कराना ये भी केबल ग्यान नहीं है और सात्वा हम सब कुछ जानते है हमें कुछ जानना बाकी नहीं है अगर ये इसी को ग्यान समझा जाए तो ये महा अंधकार में बटकना है तो कहां बटकना है शाम भई छोटे अंधकार में या महा अंधकार में छोटा ठीक है क्योंकि अंकार का जो अंदक्कार है वो जनम जनम तक भढ़काता है ज्यान की पराखाष्टा इस बात में है भावा ने ये तो कह दिया है कि तुम सब कुछ जानते हो परंदू ज्यानी की निशानी ये है कि मैं कुछ भी नहीं जानता अभी जानना बाकी है अभी तो कुछ भी नहीं समझाए कम समझदार भवग तो ये ज्ञान का उल्टान नश्या ज्ञान का अहंकार हम ज्ञानी वो अज्ञानी हम ब्राह्मन उस बिन पात हो हो रहे थी न अभी तक शब्द नहीं पता क्या प्रेयोग करना चाहिए तो यह है ग्यान के साथ पॉइंट्स पहला मुर्ली सुनना सुनाना और मुर्ली सुनना पढ़ना और पढ़ाना दूसरों को दूसरा मुर्ली चिंतन करना चिंतन करना बहुत महत्वपूर्ण है जो पहले तीन चीज़े कर रहे उनसे तो आगे है चिंतन वाला परन्तु वो भी मंजिल नहीं है मंजिल तो बहुत आगे है बहुत उची है तीसरा साथ दिन का कॉर्स साथ दिन का कॉर्स ही कराते रह रहे और समझ रहे हम बहुत बड़े महा ग्यानी है चाथा प्रदर्शनी समझाना हम बहुत अच्छा समझा सकते हैं प्रदर्शनी कोई भी चिक गैस हुआ है तो अगला सेमिनार अच्छा क्लासेस कराना अगला सेमिनार वर्क्शाप और स्पिरिच्वल एक्टिविटी अगला हम सब जानते हैं तो यहां पर बाबा ने जो कहा अभी क्या सुना कि सेवा से क्या होता है एक तो खुशी का प्रभाव एक तो सेवा स्थान पर दूसरा सेवा साथियों पर तीसरा जिन आतमाओं की सेवा की उन पर वायू मंदल खुश हो जाए सेवा का खजाना है खुशी तो अभी हम यहां पर एक छोटा सा प्रयोग करेंगे यहां जो बैठ सकते हैं नीचे तीन तीन का गुरूप बनाके बैठेंगे नीचे तीन गोल तीन लोग गोल इसमें एक एक करके एक दम नहीं आएंगे रुकिए पहले भाई लोग बैठेंगे मातायब हाँ थोड़ा सा दूर दूर हो जाए अगर जगा है तो इसमें बाबा ने कहा है सामने ही देखे इधर देखने के जरूद नहीं है बाबा ने कहा है जब हम खुश रहते हैं तो एक तो जो सेवा साथी है वो खुश होता है और दूसरा जिसकी सेवा करते है वो खुश होता है तो अभी हमारे सामने जो दो आत्माएं बैठी है एक को समझना है ये मेरा सेवा साथी है और दूसरे को समझना है इसकी मैंने सेवा की तो और उसको क्या करना है खुशी के वाइब्रेशन्स देना है समझ में आया क्या करना है दृष्टी देनी है इसे कहा जाता है द्रिष्टी योग तो अपनी द्रिष्टी घुमानी है सबसे पहले एक आत्मा पर और उसको खुशी के vibrations, किरने, प्रकमपन देने हैं ये सोच कर कि ये मेरा सेवा साथी है दूसरी आत्मा की तरफ देखना है फिर टोटल म्यूजिक बजेगा बारा मिनिट का, पहले छे मिनिट कॉमेंट, छे मिनिट जो है वो, जो हमारा म्यूजिक है वो, छे मिनिट एक आत्मा को द्रिष्टी और छे मिनिट दूसरी आत्मा को द्रिष्टी और क्या करना इस द्रिष्टी में उसे खुशी के vibrations देना है और यही प्रयोक फिर सारे दिन भर चलते फिरते उठते बेटते खाते पीते सेवा स्थान पर करना है कि यह मेरा सेवा साथी है इसे मुझे क्या देनी है आज सारे दिन भर खुशी देनी है वो सेवा यह थारत सेवा नहीं है जिसमें खुशी ना हो एक तो यह और दूसरा चलो पूर्वी बेन जल्दी आजा टाइम क्या आना है क्या करना है उसको बता दो पूर्वी बेन को तो अभी चालू करते हैं सभी तयार है तीन तीन बैट गए है दृष्टी देनी है भ्रिकुटी के मध्य में आत्मा को देखना है और पावर्फुल दृष्टी देनी है और पूर्ण पने सबसे पहले अपने शरीर को स्थिर कर दो ताकि एक बार बैटने के बाद कोई आवाज न हो कोई हलचल न हो हाथ ना ही ले पैर न ही ले आखे भी स्थिर कर दो तो अभी चालू करते हैं आखे बन नहीं करना है स्लीपिंग योगा नहीं करना है और क्लोज आइड योगा नहीं करना है आखे बार नहीं करना है तेजस्वियों में महा तेजस्वी योगियों में महा योगी तपस्वियों में महा तपस्वी मैं एक तेजो में ये आत्मा है चेतना की वह के रहन जो इस तेहर में विराजमान है वह जोतिर में आत्मा है में है ब्रकुटी तक्त पर विराजमान खुशियों के खजाने से संपन में खुश्नमा अत्मा है खुशियों के सादर शुबाबा से अनंत खुशियों की धारा है मुझा अत्मा पर पढ़ रही है कल कल निनाद करता खुशियों का यह अविरल जर्मा मुझा तुमा के दूर दूर तक बहरा है खुश्यों के खजाने से संपन खुश्नसीब आत्मा एक चैतन्या खिला हुआ रुहानी गुलाद है मुझा अत्मा से चार और खुशियों की धिर में फैल रही है मेरे सामने मेरा सेवा का साथी आत्मा मेरे सामने मेरे सभी सेवा साथी बैठे है मेरे आत्मा हुआ सम्मक पैठी है इन सभी सिवा साथियों को देख रहे हैं और उन में से साकार रूप में जो यह एक आत्मा मेरे सामने बैठी है संपूर्नात्मित्रिष्टिपूर्णात्मा को देख रहे है खुशियों के प्रकंपने मुझा आत्मा से निकल कर मेरे सिवा साथियों में जा रहे हैं खुशियों के ये फवारे समुक बैठी है आत्मा अनुभाव कर रहे हैं क्यों के डिकलां अनुट कर रहे हैं क्यों कि घुशियों कर संचे रहे एवाँ झाल झाल तो पलता है तो झाल जान पूर में यतार क्पीवा तरूप खुशी मैं आत्मा स्वेम अनुभो कर रहा हूँ स्वेम को खुशी के जूले में जूलता वा अनुभो कर रहा हूँ स्वेम का ये स्वेम जूले में जुशी जूले में जूले में जूले में जूली कर रहा हूँ भर गया यहां का वायु में दगे खुशियों के सुक्ष मरश्मिया धारन किया कैसा लोकिक हो गया है यह संपूद्न कम्राव खुशियों के सुक्ष मत्रम दोसी लेहरा राए अपने आत्मा मेरे सम्मुक बैठी दूसरी आत्मा को देख रही धीरे धीरे मेरी दृष्टी उस आत्मा की और मुड रही है यह वह आत्मा है जिसकी मैं सेवा कर रही है चाहे मन्सा से या फिर वाचा से या फिर कर्मना से इस आत्मा की सेवा कर जितना खुशी का मैं अनुभाव कर रही है ब्रुकुटी में चमकता हुआ फितारा मैं आत्मा एक दूसरे ब्रुकुटी में चमकता हुआ फितारा देख रही है मन्सा से इस आत्मा के लिए शुबभावना और शुबभा कामना निकल रही है मेरे खुशी के सुक्ष्म प्रकंपन इस आत्मा तक पहुच रहे है वाच्चा से जो भी ग्यान मैं इस आत्मा को सुना रही हूँ सुनते सुनते ही या आत्मा उसे धारन कर रही है मेरी कर्मना सेवा से यहां अत्मा संपूर्न संतुष्ट हो रही है मेरे खुशी के वाइप्रेशन्स अब इसकी खुशी बन रही है यहां का वाइप्रेशन्स संपूर्न खुशी से ओद प्रोध हो गया है मेरे सभी सेवा साथी और वो सभी आत्मा है आज जिन की मैं सेवा करूंगी सभी उसी खुशी को पा रहे है जिसका जर्ना मेरे अंदर बहरा है मैं खुशी के खजाने से संपन्न आत्मा हूँ में कुशनसी वात्मा हूँ अविसी मोन अस्तामे सभी टेंगे और अपने अपने स्तान पर वर टेंगे आप शांदे तो यथार्त सेवा वह है जो हमें भी खुश करे सेवा साथियों को भी खुश करे जिनकी सेवा हम कर रहे उन्हें भी खुश करे वायू मंडल में खुशी की लहर फैल जाए और विश्व के वायू मंडल में सकल जगत में बहु खुशी की धारा बहने लगे सबी ने अनुभो किया तो ये अनुभो केवल अभी नहीं सारे दिन भर में भी करना है जिस-्जिस की हम सेवा करेंगे और जिन-जिन साथियों के साथ हम सेवा करेंगे चाहे वो कैसे भी हो उनके वरतमान सवा संसकारों को न देखकर अपने अनादी संसकारों में स्वैम स्थित होना और उन्हें भी स्थित कराना यही वास्तविक और संपूर्न सेवा है बहुत सेवा सेवा यतारत नहीं है जिसमें खुशी नहो इस संकल्ब के साथ आज सारे दिन वर सेवा कर आम शंद